IPL 2024 दिन ब दिन रोमांच की सीढ़ियां चढ़ते जा रहा है। सोमवार को बंगलुरु के चिन्नस्वामी स्टेडियम में हुए रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु बनाम सनराइजर्स हैदराबाद के मैच में आईपीएल इतिहास के कई सारे रिकॉर्ड टूट गए, जहां सनराइजर्स हैदराबाद, जिनका नेतृत्व ट्रेविस हेड ने तेजी से शतक लगाकर और हाइनरिक क्लासेन की आक्रामक बल्लेबाजी के साथ आईपीएल इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर दो सौ सत्तासी बना डाले। उत्तर के रूप में आरसीबी विराट कोहली और फाफ डुप्लेसिस के तेज आरंभ के बाद और दिनेश कार्तिक के दिल छू लेने वाले ताबड़तोड़ पारी के बदौलत दो सौ बासठ के स्कोर तक ही पहुंच पाई। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु एक बार फिर मैच जीतने में विफल हो गई, लेकिन उनकी दो सौ बासठ रनों की पारी सभी फैंस का दिल खुश कर गई। आईपीएल इतिहास में चौथे सबसे तेज ट्रेविस हेड के शतक ने एसआरएच को उनके रिकॉर्ड स्कोर दो सौ सत्तासी पर पहुंचाया। अभिषेक शर्मा और हाइनरिक क्लासेन ने भी एसआरएच के भयानक स्कोर को मजबूत किया। आरसीबी के कप्तान फाफ डुप्लेसिस ने तेजी से बासठ रन बनाए, लेकिन उनके प्रयासों और दिनेश कार्तिक के ताबड़तोड़ 35 गेंदों में तिरासी रन की शानदार पारी के बावजूद आरसीबी एसआरएच के दो सौ सत्तासी रनों के पहाड़ जैसे स्कोर को हासिल करने में कामयाब नहीं हो पाई। इस मैच ने आईपीएल इतिहास के सबसे बड़े स्कोर का रिकॉर्ड तो तोड़ा ही, साथ में इस मैच में एक और रिकॉर्ड बन गया, बाउंड्रीज के बरसात का। मैच में टोटल इक्यासी बाउंड्रीज लगे, जिसमें 43 चौके और 38 छक्के शामिल थे, जो एक टी ट्वेंटी मैच में सबसे ज्यादा बाउंड्रीज का खिताब अपने नाम करता है। दोनों टीमों ने छक्कों की बरसात की। मैच में कुल 38 छक्के लगे, जो एक टी ट्वेंटी मैच में सबसे ज्यादा छक्कों की तारीख के लिए बराबर था। खबर आईपीएल 2024 देखते रहिए आपका अपना चैनल Aanchalik Khabre, अपनों की खबर आप तक।